कल 13 माई को चोथे चरण का मत्यदान है और चरण में रो राजयों और एक केंदशासरित प्रदेश की 96 लोग सवा सीटों कर मत्यदान हो ला है इस रेस में सियासी ट्रैक के कई दिگज ड्राइवर अपनी पार्टियां रेस में है चौथे चरण में कई बड़े दिगजों की प्रतिष्ठा दाव पर है जिसमें कन्नौज से अखिलिश यादव, श्रीनगर से उमर अब्दुल्ला, बेगु सराय से गिरीराज सिंग, बहरामपुर से अधीरंजन चौधरी, कृष्णा नगर से मौवा मोहितरा, आसन सोल से शत बज़ार आएंगे, तो देख लेते हैं, एक बार चौथे चरण में किस राज्य की कितनी सीटों पर जो है, वो मत्तदान होने जा रहा है, तो 96 सीटों पर मत्तदान होगा, और अगर 2019 की चुनाओं की बात करें, तो इन 96 सीटों में से जादतर सीटों पर बीजेपी ने ही देख सकते हैं, आपर आंधर प्रिदेश की 25 सीटों पर चुनाओं होने जा रहा है, बिहार जो है उसकी 5 सीटों पर होगे, जार खंड में 4, जमू और कश्मीर में 1, मत्र करतेंश का कल आँकरी चरण का मत्तदान है, आकरी 8 सीटों पर मत्तदान होने जा रहा है, स्वागत है आपका जिन 96 सीटों पर मतदान हो रहा है मिताब जी 2019 के लोग सब चुनाओं की अगर बात करें तो बीजेपी ने 42 सीटों पर जीत यहां पर हासल की थी YSR कॉंग्रिस जो है 22 सीटे, BRS ने 9, कॉंग्रिस ने 6, त्रिणमूल कॉंग्रिस ने 4, TDP ने 3 और BJD, AI, MIM की बात करें और शिवसेना ने तो इन्होंने 2-2 सीटें यहां पर जीती थी तो ऐसे में यह जो 42 सीटें हैं, इसमें इस बार इंचियानवे सीटों पर इसका पलड़ा आपको भारी नजर आ रहा है क्योंकि कई दिगज़ जो हैं वो भी इस बार चुनावी मैदान में हैं देखिए इन 96 सीटों में से जो गैर NDA, गैर इंडिया ब्लॉक पार्टीज हैं, उनका परफॉर्मेंस यहां सबसे अच्छा रहा बाजपार्टीपा आप क्योंकि लगबग आधी सीटें जो हैं वो दो राज्यों में हैं तेलंगाना और अंग्रप्रदेश जिसमें भाजपा को पिछली बार चार सीटे अब इस बार बाजपा की उमीद है कि तेलंगाना में क्योंकि प्यारेस कमजोर हुई है काफी सारी लीडर उसके की पोलर चुनाव हो जाए और जहां पर बीजपा और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में चुनाव होता है वहां पर बीजपी को एक अपर हैंड होता ही है क्योंकि अगर 2019 की बात करें तो वं तुवन पाइं प्रदेश में जो बाजपा का स्ट्राइक रहा है वह नंबबे प सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब नुए बड़ती है तो यहां पर टीडीपी बिज्एपी जन सेनागडबंदन के लिए विदान सब्सक्राइब आंद्रेप्रदेश में जीतना ये एक बड़ी चुनाती है अगर वो जीत चाते हैं तो आटोमेटिकली लोग सभा में इस गड़ बंदन को वहां से जादा सीटे मिल से एक तरफ हम ये भी देख रहे हैं अमिताब जी की जगन सरकार ने तीन राजधानियों का जिकर यहां पर छेड़ा है एक अखाड़ा बना हुआ है जो कडपा की सीटे भाई भेन के बीश में विरासत की लड़ाई वहां देखने को मिल रही है इसके अलावा हम ये भी देख र रहे हैं क्या ये विपक्ष पे जा सकती है या इनको फाइदा भी पहुंचा सकती है चुनाओं में जो स्टेट कैपिटल का मामला ये पिछले पांस सालों से लंबित है जब टीडी सरकार थी तो उसने अमरावाती वो स्टेट कैपिटल अनौन्स किया था लेकिन जगन ने तीन कैपिटल का जो शबूफा है वो छोड़ दिया था तो और आज जो राज्य है उसमें कोई भी कैपिटल नहीं है तो ये एक मुद्दा जरूर है जैसा आपने कहा शर्मीला जब से स्टेट कॉंग्रेस प्रेशिडेंट की अध्यक्ष बनी है तो कॉंग्रेस पार्टी जो वायसार सीपी का जो फूर वोट ब्लॉक है रेटी समाज सेस्टी माइनॉरिटी इसमें सेंद मारी की कोशिश कर रही है और अगर कॉंग्रेस पार्टी थोड़ा बहुत भी अपना वोट शेर बढ़ाती है तो वो वायसार सीपी को लुक्सान करेगी और एक ट्रेंगु से वायसार सीपी का भी महिला वोट बहुत स्ट्रॉंग है क्योंकि उन्होंने भी बहुत सारे वेलफेर स्कीब्स जो है महिलाओं के लिए स्टी माइनॉरिटी के लिए वहाँ पर अनौंस करी है इसमें कई सारे कैश ट्रांसफर स्कीब्स भी है तो कहीं न कहीं ये लाभार अबिताब जी उत्तरपदेश की अगर बात करें तेरा सीटों पर यहां पर मतदान हो रहा है दो लड़कों की बात यहां पर की जाती है का नौट सीट पर अब सीधी लडाई मेर आ गये हैं याने के मैदान में कूच चुके हैं अखिलिश यादव ऐसे में पिछली बार सु समाजवादी पार्टी के साथ उसके बार भी यह सीट जो है समाजवादी पार्टी वहां पर हारी उसका मुख्य कारण था कि जो डलित वोट था बीएसपी का वो पुरा का पुरा ट्रांसफर में इस बार यह जो 13 सीटों पर लड़ाई हो रही है इसके सारी सीटें बाजप कि पार्टी को ड़ेज करेगी अगर वह अगड़ी जाती हों का वोट लेती है ओविसीís का वोट लेती है तो वह कहीं न कहीं भाजप Bitcoin करेगी तो अल्टिमेटली बीएसपी यहां पर कैसा प्रदर्शन करती है और किस पार्टी को कितना डैमेज करती है उसके बेसिस पर कन्नौज का जो है वो फैसला हो सकता है सिर्फ कन्नौजी नहीं बाकि जो 12 सीटों है 12 सीटें उस पर भी बेस्पी का जो रोल है वो बहुत important हो जाता है अलाकि एक social coalition के मादरे में अगर एक और रेंगो कोईलेशन देखें तो वहां पर बाजपा के पास अगड़ी जाती लोविसी और गैर जाटाव समाज का समर्थन है वही समाज माधी बाठी के पास अमिताप ची एक और सवाल यहां पर आप से लूगी मैं संक्षेप में लेकिन आप बताइएगा कि 42 सीटों की और MP, UP, महाराष्ट, बिहार इन सब और जारकर इन सब राज़ों में लगपक सारी सीटों पर भाजपा जीती है तो कहीं न कहीं क्योंकि मैक्स आउट हो चुकी है तो थोड़ा बहुत नुकसान जो है तो देखने को मिल सकता है जिसके बरपाई त्यरलंगाना और अंगर प राहूल गांधी का एक बयान इन दनों चर्चा में बना हुआ है राहूल गांधी ने लखनों में एक प्रेस कॉन्फिंस करते हुए ये कहा कि उनकी पार्टी कॉंग्रिस से भी कई गलतियां हुई है और भविश में कॉंग्रिस को अपनी राजनीती बदलने की जरुवत हो कि उन्हें सत्ता का लालच नहीं है लेकिन जनता की सेवा के लिए सत्ता पाना भी जरूरी है साथ ही उन्होंने ये दावा भी किया कि बीजेपी एक सो असी सीट से जादा नहीं जीत पाएगी हमारे साथ इस वक्त खास मेहमान जोड़ रही है बिसनस चैंडरिट की राजनी कि हमें अपनी राजनीती जो है उसे बदलने की जरूरत है ये अपने आप पर बहुत बड़ी बात है लेकिन किस तरह से इसे राजनीती खलकों में देखा जा रहा है किस तरह से क्या ये कहीं सानुबूती एकटा करने की कोशिश तरह नहीं नजर आ रही है जी मेरे ख्याल से कॉंग्रेस ने अपने सेल्फ गोल इतने किये हैं कि उनको गिनना मुश्किल है इधर हाल में पिछले दो दिन में एक एक दिन नया नया सेल्फ गोल आया है कॉंग्रेस के निताओं से तो लेकिन ये मानना कि हमसे गलती हो गई ही ये मेरे ख्याल से बड़ापन की निशानी है और शायद इसी चीज़ को लेके राहूल गांधी ये ऐसा मुकर होके कह रहा है गलतियां सिर्फ कॉंग्रेस के नेताओं से नहीं राहूल गांधी स्वयम से भी हुई है प्रकरन हुआ था जिसमें ओर्डिनेंस को फार के पहिए था उन्होंने इंडिया प्रेस क्लाब में दिली में वो सबको मालूम है तो हाँ गलतियां हुई है और राजनेती की नहीं जिस तरह के संकेत गये हैं वो गलत संकेत गये हैं तो पूरा प्रकरन श्वेत अश्वेत का कौन किसकी तरह दिखता है, हमारे देश में लोग ऐसे भी हैं जो चीन के लोगों की तरह दिखते हैं या आफरिका के लोगों की तरह ये सब बाते मतलब विकार में अनरगल हैं और मुझे नहीं लगता कि ये सब कहनी चाहिए. अलती जी एक बार हम वो बयान भी राहूल गांदी का सुनवाते हैं जो इतना चर्चा में कि उन्होंने आखिर लखनों की प्रेस कॉंफेर्स में क्या कुछ कहा है कॉंग्रेस पार्टी को भी आने वाले समय में अपनी राजनेती को बदलना होगा यह करना पड़ेगा और यह भी मैं कहना चाहता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी में भी ने भी गल्तियां किये हैं और मैं कॉंग्रेस पार्टी का होता हुआ यह मैं कह रहा हूँ अईती जी आपर गल्ती सुईकार करना भी बड़ी बात होती है लेकिन कॉंग्रेस की तरफ अगर देखा जाए पिछले कुछ चनाओं की बात की जाए अगर अगर राज्यों को अगर देखा आ जाए तो किस तरह की खीचतान किस तरह की अंध्रूनी कलह जो है वो लगातार देखने को बिल रही है वो यही उड़ता है कि नेत्रत्व जो है वो दिशाहीन नजर आता है कोई रणनीती नजर नहीं आती और शायद इस गलती पर तो कॉंग्रेस पार्टी ध्यान देती हुए नजर आती नहीं है याँपर मेरे ख्याल से सवाल दिशाहींता का नहीं है दिशा तो है लेकिन कॉंग्रेस का शीष नेत्रित्व लोगों से बहुत दूर है और यह बयान सभी लोग वो सभी लोग दे रहे हैं जो कॉंग्रेस चोड़के चले गाएं कि जब हमें मिलना होता है जब हमारे सामने कि सुधारनी पड़ेगी कॉंगरस को अधियों जभाट जब मिलते भी हैं तो ऐसा लगता है कि किसी और चीज में व्यस्ते हो बात नहीं सुन रहे हैं यह सभी नेता कह चुके हैं, हो सकता है कॉंग्रिस को छोड़ के कुछ कहना एक बात है और कॉंग्रिस में रहते हुए कहना दूसरी बात है लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं है कि जब G20 का पूरा जी ट्वेंटी स्री जब पूरा गुट कॉंग्रेस को चेताता रहा कि आप अपने कारेशली बदलिए तो उसके बाद सबसे बड़ा उसका मेसेज यह था कि चुनाओ करवाई एक पार्टी में और नीचे तक चुनाओ करवाई यह और यह तो हुआ नहीं तो CWC का चुनाओ नहीं हुआ है पार्टी की इलेक् चीजें भी बदलनी पड़ेंगे जी एक बात और बताईए क्या जब चुनाओं के बीश में नेताओं के और इस तरह के कद के नेताओं के अगर बयान सामने आते हैं तो क्या वोटरों को प्रभावित करते हैं वोटरों पर फर्क पड़ता है मेरे ख्याल से अगर हम और प्रभावित के लिए तो एक मिनट के लिए आप रुकेंगे और सोचेंगे कि अगर ये आदमी ऐसा कह रहा है तो क्यों कह रहा है और क्या वाकई इन से तो मतलब लोगों का ध्यान आकरशित करने के लिए और लोगों को इस तरह से टॉकिंग पॉइंट देने के लिए ये अच्छी चीज़ है लेकिन अब गलतियां हो गए और उनको कैसे सुधारा जाए आप सुधारना शुरू करेंगे तब लोगों को विश्वास होगा कि आप वाकई मान रहे हैं कि गलती बिल्कुल ये बहुत बड़ी बात है कि स्वीकार करना ही गलती एक बड़ी बात नहीं कि अपिर्यों और विश्व मान इनको कि दोरू करी बात दिए कि बड़ी बात नहीं बड़ाए वार रहा हैаюसे कि बात रहे हैं कि अपिरम अबड़ना ही गलती है ठिछिशता रहे हैं गरेकि हैं जगयां हैं कि य हो कि खती बburstाब